हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं एस एल धाकड़। हमारे YouTube channel Dhakad knowledge point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, नर्सिंग व पैरामेडिकल रिलेटेड लेटेस्ट वैकेंसी और लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में चर्चा करेंगे ANM course के बारे में। ANM course कौन-कौन कर सकते हैं, इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, ये कितने साल का कोर्स है, ये कहाँ से कर सकते हैं, ANM course करने के लिए एज क्राइटेरिया क्या है, ANM course करने की फ़ीस क्या है, कितने साल का कोर्स है तथा ANM course कंप्लीट करने के पश्चात जॉब लगने के कितने चांसेस हैं तथा क्या सैलरी मिल सकती है। ANM course के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें।
फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं ANM course की। तो ANM course कौन-कौन कर सकते हैं? तो ANM course केवल फीमेल कैंडिडेट यानी महिला अभ्यर्थी ही कोर्स कर सकती हैं। महिला अभ्यर्थी जो ट्वेल्थ पास है तथा ट्वेल्थ में बायोलॉजी, कॉमर्स, आर्ट्स कोई सा भी सब्जेक्ट हो, केवल ट्वेल्थ पास होना चाहिए, वही कैंडिडेट ANM course कर सकती है। अब बात कर लेते हैं कितने साल का कोर्स है। तो ये कोर्स दो साल का है, जिसमें 18 महीने का कोर्स तथा 6 महीने की इंटर्नशिप यानी टोटल दो साल में कंप्लीट होगा। अब बात कर लेते हैं फीस की। तो गवर्नमेंट कॉलेज में कोई फीस नहीं है। राजस्थान में केवल गवर्नमेंट कॉलेज ही है, प्राइवेट कॉलेज नहीं है। जो भी प्राइवेट कॉलेज है वो अदर स्टेट से सीटें लाके चला रहे हैं, पंजाब या एमपी से लेकर के सीटें लेके अपना कॉलेज चला रहे हैं। राजस्थान प्रॉपर में कोई ANM course का कॉलेज नहीं है। राजस्थान में केवल ANM course हेतु गवर्नमेंट कॉलेज है, जहां पर टोटल पंद्रह सौ नब्बे सीटें हैं। राजस्थान में इसके फॉर्म भरवाए जा चुके हैं। एक नवंबर 2021 इसकी लास्ट डेट थी। सीएमएचओ लेवल पे फॉर्म अप्लाई करवाए थे और सीएमएचओ लेवल पे ही कट ऑफ लिस्ट जारी की जाएगी, यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कट ऑफ जारी होगी। अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट की अलग-अलग कट ऑफ जाएगी और इसी के आधार पे प्रशिक्षण में एडमिशन मिलेगा। जिनके ज़्यादा परसेंटेज होंगे उनके सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। अब बात कर लेते हैं फीस की। तो फीस के बारे में बता चुका हूं कि गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाता है तो कोई फीस नहीं है, और अगर गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट नहीं होता है, आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं एमपी, पंजाब या किसी अदर स्टेट में, तो लगभग दो साल की फीस अस्सी से लेकर के एक लाख रुपए है।
एज क्राइटेरिया की बात करें तो मिनिमम सत्रह साल एज होनी चाहिए तथा मैक्सिमम चौंतीस साल एज, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं ANM COURSE करने के पश्चात स्कोप क्या है, नौकरी लगने के चांसेस कितने हैं। तो ANM COURSE करने के पश्चात आप 2800 ग्रेड पे तक की नौकरी लग सकती है। राजस्थान स्टेट तथा अन्य स्टेट में वैकेंसी निकलती रहती है। इसके साथ ही सेंट्रल गवर्नमेंट में जैसे ESIC, CGHS department, railway तथा अन्य जैसे D triple S B, Delhi government, UT तथा अन्य सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जहां पे ANM की वैकेंसी निकल सकती है और आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। स्टेट गवर्नमेंट में जॉब लगती है तो पैंतीस चालीस हज़ार के लगभग सैलरी मिलती है तथा सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब लगती है तो पैंतालीस से पचास हज़ार के बीच में आपको सैलरी मिलती है। तो काफ़ी जॉब ओरिएंटेड कोर्स है, क्योंकि ये कोर्स केवल महिलाएं ही कर सकती है, मेल इस कोर्स को नहीं कर सकते, इसलिए कंपटीशन काफ़ी कम है दूसरे कोर्स की बजाय। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड कोई भी क्वारी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि ऐसे ही जानकारी पर वीडियो बनाते रहे, आप तक भेजते रहे। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।